हेलो दोस्तों, बॉलीवुड के लिए इस टाइम कोई डेट साल की सबसे बड़ी है तो वो 11 अगस्त है, क्योंकि इसी दिन तीन बड़े स्टार्स की फिल्में बॉक्स ऑफिस पर क्लैश करने वाली है। सनी देओल स्टार Gadar 2 तो उसी दिन के लिए प्लान थी, फिर Animal को भी उसी दिन के लिए शेड्यूल कर दिया गया, और बाकी कसर अक्षय कुमार ने OMG 2 को उसी दिन की अनाउंस करके पूरी कर दी। गदर तो फाइनल ही है उस दिन के लिए, लेकिन अब रिपोर्ट्स निकल कर आई है, इन तीन फिल्मों में से Animal को पोस्टपोन कर दिया गया है। लेकिन क्यों? ranbir kapoor ने इस साल तू झूठी मैं मक्कार के साथ एक सॉलिड स्टार्ट किया बॉक्स ऑफिस पर। अब रणबीर की मच अवेटेड Animal का सबको वेट है और जब से इसका टीजर निकल कर आया है तब से फैंस और ज्यादा एक्साइटेड है। टीजर को निकाला ही इसलिए गया था कि लोगों को इसकी रिलीज डेट फाइनल बताई जा सके और साथ ही फिल्म को लेकर बज़ भी क्रिएट हो। अब तीन फिल्में एक दिन क्लैश करेगी तो किसी एक का फ्लॉप होना तो पक्का ही है, लेकिन इस बात से किसी को फर्क नहीं पड़ रहा। गदर के मेकर्स तो किसी भी हालत में पीछे हटने को तैयार नहीं है। गदर और Animal दोनों ही एक्शन फिल्म्स हैं, तो ऑडियंस बढ़ जाएगी। जैसे भी अब Gadar 2 को लेकर जो बज़ है, अगर ये रहा तो Animal जैसी फिल्म के लिए प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि Gadar 2 एक मास फैमिली एक्शन मूवी है, जबकि Animal वॉयलेंस से भरी हुई। अब Animal के मेकर्स इतना भी टक्कर के मूड में नहीं है कि वो घाटा उठा ले। वैसे भी Animal की शूटिंग जून में खत्म हुई है और अभी इसके पोस्ट प्रोडक्शन में टाइम भी लगने वाला है, और अब हर फिल्म में कुछ काम तो वीएफएक्स का रहता ही है, भले ही वो फिल्म एक्शन हो या साइंस फिक्शन। अगर वीएफएक्स हाई क्वालिटी का चाहिए तो उसमें टाइम लगता है। और पॉइंट करने वाली बात यह है कि Animal का भी वीएफएक्स शाहरुख की रेड चिलीज ही कर रही है, जवान मूवी भी रेड चिलीज ही निपटा रही है, और जिस तरह से रेड चिलीज के पास टाइम की कमी है, ऐसे में वो दो बड़ी फिल्मों के वीएफएक्स वर्क को एक साथ कैसे मैनेज करेंगे, ये भी सोचने वाली बात है। जवान को भी वीएफएक्स वर्क में लेट होने पर ही आगे पुश किया गया है, तो ऐसे में Animal का भी पोस्टपोन होना लग ही रहा है। तो अब सवाल है कि Animal को कब रिलीज किया जाएगा। बॉलीवुड के फिल्म कैलेंडर को देखें तो अगले तीन महीने तो पैक्ड है, कई फिल्में रिलीज के लिए तैयार बैठी हैं। सितंबर में जवान और योद्धा रेडी है, अक्टूबर में अक्षय की द ग्रेट इंडियन रेस्क्यू और टाइगर श्रॉफ की गणपत पार्ट वन आनी है, नवंबर में सलमान की टाइगर थ्री फाइनल है, कंगना की इमरजेंसी भी नवंबर में रिलीज के लिए ही शेड्यूल्ड है। तो Animal के मेकर्स चाहते हैं कि वो फिल्म को एक दिसंबर को रिलीज करे, इससे उन्हें बॉक्स ऑफिस पर लंबा टाइम मिलेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। आपको इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर करें। आप देख रहे हैं cinema and popcorn. Till then bye.